विश्व भर में कोरोना वायरस से जहाँ पे लोग दहशत में हैं तो दूसरी तरफ मुंबई के कांदिवली का आशीर्वाद आयुर्वेदिक सेंटर के प्रसिद्ध डॉक्टर, जो कि पौराणिक और ऐतिहासिक पद्धति, चिकित्सा पद्धति आयुर्वेद के एक्सपर्ट हैं, हमारे साथ जुड़ रहे हैं डॉक्टर महेश डी मेहता, जिनका दावा है कि कोरोना वायरस से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऐसी तमाम तरह की बीमारियां भारत से आ चुकी है, भारत इसका कड़ा मुकाबला कर चुका है। डॉक्टर महेश डी मेहता साहब, सबसे पहले आपका स्वागत है।
जी सर, नमस्कार। जी,
महेश जी मेहता साहब, आपसे हम जानना चाहेंगे कि किस प्रकार से कोरोना वायरस फैलता है और इससे डरने की ज़रूरत नहीं, जैसे कि आपने दावा किया है कि कोरोना वायरस से हम निजात पा लेंगे।
पहली बात तो ये है, दुनिया का कोई भी वायरस बॉडी को एक्सेप्ट करना नहीं करना बॉडी की स्वयं निर्णय है। बॉडी क्यों एक्सेप्ट करती है? बॉडी के अंदर सलाइवा नहीं है, पायोरिया है, और पायोरिया के हिसाब से गंदी चीज़ एक्सेप्ट हो जाती है। अगर इंसान जीभ चबाना शुरू कर दे, सेल्फ सलाइवा बनाना शुरू कर दे, जैसे लाइक, तो पायोरिया अपने आप हट जाएगा। बॉडी के अंदर एक आर्मी है, रोग प्रतिकारक शक्ति है, हमें उनको जगाना है। मैं मानता हूं कि पश्चिमी साइंस की, पश्चिमी कोई भी चिकित्सा पद्धति में बॉडी का जो नेचुरल जो है वो जगेगा नहीं, उनके लिए आयुर्वेद इनफ है। आयुर्वेद एक हिंदुस्तान की आर्मी है और आयुर्वेद में कई सारे प्रयोग, कई सारा, कई कालांतर में बहुत सारी चीज़ का सामना आयुर्वेद कर चुका है। और आयुर्वेदिक पुरानी चिकित्सा पद्धति है। भारत के अंदर बहुत सारे लोग आयुर्वेद की प्रैक्टिस करते हैं, बहुत सारे टैलेंटेड लोग हैं और हिंदुस्तान की जनता को घबराने की ज़रूरत नहीं मेरे हिसाब से। जिस हिसाब से जो चल रहा है, एलोपैथी के पास क्लोरोक्विन के अलावा औषधि है क्या? ना तो एचआईवी की है, ना तो स्वाइन फ्लू की है, ना तो बर्ड फ्लू की है। कोई भी चिकित्सा पद्धति में आयुर्वेद छोड़कर कोई दवा नहीं है, ये मेरा मानना है और मेरा दावा है कि पाँच लीटर दूध को पाँच छाछ के बूंद दही बना देते हैं तो विश्व का कोई विज्ञान उनको डिनाई नहीं कर सकता है। आयुर्वेद एक ऐसा प्रमाणभूत औषध है जो दुनिया को अगर हिल जाए कोई भी वायरस से तो उनकी औषधि हिंदुस्तान में थी, है और रहेगी।
मेहता सर, आप समझाना चाहेंगे कि जिस प्रकार से आप दावा कर रहे हैं कि पौराणिक पद्धति आयुर्वेद को तो पूरी दुनिया सैल्यूट करती है, दूसरी तरफ केंद्र सरकार और महाराष्ट्र सरकार से आप क्या गुजारिश करेंगे ताकि आयुर्वेद का अधिक से अधिक लोग लाभ लें और आयुर्वेद मुख्य धारा की पद्धति से जुड़े?
जी। मेरी हमारे पहली बात तो ये है, भारत के प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र भाई मोदी ने बहुत अच्छा प्रिकॉशन का एक दो दिन पहले उन्होंने मीडिया के माध्यम से आम पब्लिक को अवेयरनेस के बारे में चेताया है। एक बात, एक मेरी बात यह है, आयुर्वेद का नेतृत्व भारत की आयुष मंत्रालय कर रही है। उनका माननीय मंत्री श्री श्रीपद नायक जी के अंतर्गत ये आयुष मंत्रालय हैंडल कर रहे हैं।
महाराष्ट्र में ठाकरे सरकार है, ठाकरे सरकार भी आयुर्वेद प्रेमी है, आयुर्वेद डिवोटी है। मैंने कई बार उनको सुना है कि हमारी ये आमची चिकित्सा पद्धति है, आमची चिकित्सा पद्धति आमची रक्षा कर सकती है। मेरी दोनों सरकार को यही प्रार्थना है कि एक बार उनके पास आयुर्वेद का मंत्रालय है, आयुर्वेद का एक बोर्ड है, उनके अंतर्गत उनके मुखिया को अगर अलर्ट कर दे कि जितने भी टैलेंटेड लोग हैं वो बाहर आइए, हिंदुस्तान की प्रजा की रक्षा करना है, आपका, आपको आपका दायित्व निभाना है। तो मैं मानता हूँ, मैं तो एक बहुत छोटा डॉक्टर हूँ, बहुत सारे हिंदुस्तान के अंदर परिपक्व भी है और टैलेंटेड भी है, लेकिन प्रशासन की परमिशन की ज़रूरत है। और अगर प्रशासन की परमिशन मिल गई और एक जगह इकट्ठा हो गया तो मैं मानता हूँ कि हिंदुस्तान की बॉर्डर के अंदर कोरोना नहीं, दुनिया का कोई भी वायरस सील कर देंगे। वो ताकत आयुर्वेद में थी, है और रहेगी। और ऐसे भी आयुर्वेद के उपासक बहुत सारे हैं, लेकिन उसको जगाना जरूरी है। और वो जगा सकते आपके माध्यम से, मीडिया के माध्यम से, प्रशासन की प्रसन्नता के हिसाब से। आज लोग डरे हुए हैं। वैसे भी कहीं बहुत सारी हिंदुस्तान की सरकार हिंदुस्तान में कार्यरत नहीं थी, तो आयुर्वेद के डॉक्टर दबे हुए थे एलोपैथी के अंतर्गत। आज वो दिन नहीं है, आज नया हिंदुस्तान है, नया भारत है। भारतीय चिकित्सा पद्धति के हिसाब से भारत सरकार ने बहुत सारा कर्म किया है, बहुत सारा काम किया है, लेकिन भारतीय चिकित्सा पद्धति के उपासक यानी डॉक्टर को अंदर का जो आत्मविश्वास प्रशासन ने जगाना है, ये अगर प्रशासन जगा दे तो हिंदुस्तान को 24 आवर में शांति की स्थापना हो जाएगी।
डॉक्टर मेहता सर, कोरोना वायरस से जो लोग डरे सहमे हुए हैं उनके लिए आयुर्वेद की ओर से और डॉक्टर मेहता की तरफ से क्या मैसेज है?
मेरा एक ही मैसेज है, कोई भी दर्द होने की वजह है, कोई भी दर्द, फॉर एग्जाम्पल एक छोटा सा एग्जाम्पल सीधा आपको दिमाग में उतर जाएगा कि बी पॉजिटिव ब्लड ग्रुप वाले को बी पॉजिटिव ब्लड हम सप्लाई कर सकते हैं, बी नेगेटिव नहीं सप्लाई कर सकते हैं। ये एक मेडिकल टर्मिनोलॉजी है, पूरी दुनिया को मालूम है कि anti group of blood body के अंदर कोई भी वायरल पैदा कर सकते हैं। दूसरा, या तो रिएक्ट कर सकते हैं। हम जो नॉनवेज खाते हैं, नॉनवेज क्यों खाते हैं? हमने कभी ग्रुप चेक किया? हमारा blood, blood group B positive है तो हमने कभी चेक किया है कौन से ग्रुप का नॉनवेज है? प्रशासन कालांतर में भारतीय कैलेंडर के हिसाब से हिंदुस्तान में कई त्यौहार आते हैं, मिठाई की दुकान पर एफ डी ए वाले रेट डालते हैं, चेक करते हैं। ज़रूरी है मिलावट नहीं होना, वो ज़रूरी है हेल्थ अवेयरनेस के लिए। लेकिन नॉनवेज का कोई ग्रुप चेक किया? कभी नॉनवेज का टेस्टिंग किया? हमें अगर हमारे पेशेंट को डाउट रहता है तो इन्वेस्टिगेशन के लिए बॉडी का कोई भी पार्ट एक टुकड़ा निकालते हैं, उनका बायोप्सी रिपोर्ट निकालते हैं। बायोप्सी रिपोर्ट जब तक नहीं आते हैं तब तक पेशेंट के पैरों से हिल जाते हैं, पैर से धरती निकल जाती है। अगर रिपोर्ट नॉर्मल आ गया तो सब ठीक है, अगर रिपोर्ट नॉर्मल नहीं आया एबनॉर्मल आया तो लोग हिल जाएँगे। तो आपने कभी नॉनवेज का ग्रुप चेक किया? चाहे ये जहाँ से आया है वहाँ लोग कुत्ते खाते हैं, बिल्ली खाते हैं, सांप खाते हैं, ये क्या बॉडी का खुराक है? पूरी दुनिया को खाना हिंदुस्तान के आयुर्वेद ने सिखाया है कि भैया मेटाबॉलिज्म जो है वो एक्सेप्ट करे, वो वनस्पति है, ऋतु के हिसाब से खान पीन है। क्यों एंटीबॉडी व्यवहार करना जरूरी है? हम एंटी सोशल एक्टिविटी की सोच अगर डिलीट मार दे तो दुनिया को कोई वायरस से डरने की ज़रूरत नहीं है। ये एक निमंत्रित की हुई बीमारी है। Self respect, self awareness and self think is the best medicine. दुनिया की कोई सरकार, सरकार कितना करेगी, क्या करेगी, हर व्यक्ति को क्या संभालेगी? व्यक्ति को खुद को संभालना है अपने बॉडी के लिए। और व्यक्ति अगर सेल्फ अवेयरनेस में आ जाए कि भैया पेट्रोल की कार पेट्रोल से ही चलती है, डीजल से नहीं चलती है, हम उसमें सब कुछ डालेंगे तो कार रुक जाएगी। सवाल यही है, आम जनता को समझना है, संभलना है, प्री प्रिकॉशन लेना है। हमारी सरकार अलर्ट है, दोनों सरकार, स्टेट गवर्नमेंट, गुजरात में भी रूपाणी सरकार अलर्ट है, महाराष्ट्र में भी अलर्ट है, सब जगह पर है। लेकिन खुद का ख्याल तो खुद को ही रखना जरूरी है।
डॉक्टर मेहता साहब, चलते चलते आपसे आखिरी सवाल कि आपने ब्लड कैंसर और एचआईवी जैसे मरीजों को भी काफ़ी राहत दी है, ठीक किया है।
जी जी जी,
दूसरी तरफ कोरोना वायरस के लिए आपके पास कुछ खास दवाइयाँ, ऐसा कुछ मेडिसिन तैयार है आयुर्वेद में जिससे लोग निजात पा सकें जो डरे हुए हैं?
बहुत अच्छा सवाल किया आपने। नाइन्टी वन, नाइन्टी टू में एच I we से पूरा हिंदुस्तान हिल गया था। उसी टाइम मैंने एच I we cure किया था, सरकार के सामने रख दिए थे, वो बंदा आज भी जिंदा है। 2008 में बम्बई के अंदर स्वाइन फ्लू, बर्ड फ्लू से पूरा हिंदू, पूरा महाराष्ट्र हिल गया था, वो भी बंदा आज भी जिंदा है। आज एट प्रेजेंट ब्लड कैंसर के मरीज मेरे पास आज भी है, आप चाहे तो इंटरव्यू ले सकते हैं। लेकिन ये सब आयुर्वेद की प्रॉपर्टी है। जो हमें नॉलेज मिला है वो आयुर्वेद पंथ से मिला है, आयुर्वेद मेटेरिया मेडिका और प्रैक्टिस से मिला है। आयुर्वेद के अंदर दुनिया में ऐसा कोई दर्द नहीं है जिसका इलाज आयुर्वेद में नहीं है, आयुर्वेद में था, है और रहेगा। मेरी प्रैक्टिस ज़्यादातर sickle cell, blood cancer, any type of cancer, H I V, chronic की प्रैक्टिस है। सब लोग नाम मना कर दे कि ये नहीं ठीक होगा, ये आयुर्वेद ठीक करेगा। विश्वास कोई जनता, कोई व्यक्ति, कोई मरीज विश्वास, पुराने डॉक्टर, एलोपैथी के डॉक्टर अगर वहाँ से विश्वास छोड़ दे, उसका विश्वास पुनः प्रज्वलित करने का आयुर्वेद का दायित्व कुदरत ने मुझे दिया है, वो मैं निभा रहा हूँ। दूसरी बात, बात रही कोई भी, कोई भी वायरल, मुंह से ही एक्सेप्ट होता है। पायोरिया है, गंदी चीज़ें वहीं गंदी चीज़ बैठती है। जैसे यहाँ एक शक्कर का टुकड़ा रख दो, माखी मच्छर आ जाएगी। ऐसे मुंह के अंदर पायोरिया है तो कुछ भी एक्सेप्ट हो जाएगा। ये मुंह, ये जो माउस है, कुछ समय के लिए एक्सेप्ट करता है, लेकिन श्वासोश्वास के लिए तो कहीं जी भी कोई भी वायरल घुस जाएगा। तो सेल्फ सलाइवा, सलाइवा को रीजनरेट करने की औषधि ओनली ऑन पूरे वर्ल्ड में आयुर्वेद में ही है और कहीं नहीं है। और मैं सलाइवा से ही प्रैक्टिस करता हूँ, मैं बाहर की दवा का कोई व्यापारी नहीं हूँ। मैं मेरी दवा सेल करूँ, मैं खुद का सलाइवा रीजनरेट करके हमारे मेरे वर्कशॉप में वही सलाइवा सप्लाई कर देता हूँ। और आपके सामने एक औषधि है, ये सेल्फ सलाइवा तुरंत 10 मिनट में क्लियर कर लेती है। ये औषधि एक ऐसी चीज़ है, कोबरा सांप से ज़्यादा कोई कहर नहीं है, ज़्यादा कोई ये महामारी नहीं है। कोबरा सांप अगर डंस देता है तो तेरह मिनट में इंसान मर जाता है। वो दस दिन तो जिंदा रहता है कोरोना में, दस दिन में दो सिटिंग काफ़ी है। सिर्फ पाँच बूंद सुबह, पाँच बूंद शाम को ले लो, सब ठीक हो जाएगा। एंट्री तो दांत से ही है पूरे बॉडी के अंदर। तो सेल्फ सलाइवा रीजनरेट करने की व्यवस्था अगर दुनिया के पास जो है तो आयुर्वेद में है। और आयुर्वेद एक खुली किताब है, वो कोई व्यापारी की बात नहीं है। हमारे पेशेंट जो है हमारी प्रॉपर्टी है। हिंदुस्तान की आवाम के लिए आज अगर आयुर्वेद को मौका मिल जाएगा, अगर मौका मिलेगा, भारत सरकार आदेश करेगी, तो हिंदुस्तान के आयुर्वेद की आर्मी अभी जिंदा है, किसी को डरने की ज़रूरत नहीं है। हम पहुंच पाएंगे, कुदरत ने हमें नॉलेज दिया है और ये नॉलेज राष्ट्र सेवा के अंतर्गत हम समर्पित करेंगे।
जी शुक्रिया सर हमसे बातचीत करने के लिए। ये थे आयुर्वेद के प्रसिद्ध डॉ.महेश डी मेहता जी, जिन्होंने साफ तौर पे कहा कि आयुर्वेद की आर्मी जिंदा है, कोरोना वायरस जैसी बीमारी से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। कैमरा पर्सन शेखर थापा के साथ रितेश पाठक, Khabar India, मुंबई।